है पर आज हम लोग घुमने वाले दुबाइ का इसे जुमेरा वीच या अगर दुबाई आते हो जुमेरा बीच आप नहीं घुमते हो तो धुबाई आने का कोई अगर दुबाई आए और कार नहीं देखे अपर क्या दुबाई आए यह आप देख रहे हो ना सामने है इन दुबाई यह वर्ल्ल का सबसे लाजिस्ट विल है मेरे पीछे का आप नजार आगे को देखके मजा रहा होगा ना यह को मस्त महतरमा इदर लेटी हुए है इसा पू नमस्कार दोस्तों कैसे आप सब फिर सवागत करता हूं आपका मेरे इस नए व्लॉग में भाई लोग आज हम लोग घुमने वाले दुबाई का मोस्ट फेमस जुमेरा बीच यार अगर आप दुबाई आते हो और जुमेरा बीच आप नहीं घुमते हो तो फिर दुबाई आने का कोई मतलब भी नहीं भाई लोग क्योंकि यहां पर जुमेरा बीच रेसिडेंस जो है ना जे बियार वो मोस्ट पॉपिलर और मोस्ट फेमस बीच है यार मेरे बीच आप बिल्डिंग दो मज़ा है यहां पर आखे यह जो एरिया है इसको बोलते है मरीना यह दुबा यहां में मगीशा काफे क्या बात है भाई लोग देखो इंफ्रास्ट्रक्ट्ट्चर देखो यह और यह आप नोटिस करोगे ना सब एक जितने भी बिल्डिंग यहां पर दिख रही है मेरे घल से या तो यह होटल होगा या तो फिर यह रेसिदेंस होगा किसी एक बिल्डर का अलग लेवल का भाई यहां पर कंस्ट्रक्शन है और यह मेरे पीछे आप यह वाला बिल्डिंग देख रहे ना यह लंबा सा यह दुबाई मरीना मॉल तो अगर आपको जुमेरा ब तो अगर अब तीन से चार बजे के बीच आते हो तो उस ताम यहां पर काफी धूप रहता है तो आप यह मॉल में जाके इसके बाद 5-5 बजे आराम से बीच के लिए निकल सकते हो बाई एकदम सांदर नजर है अदबुद कितना मस दिख रहे ना यहां से और यह बोट बाई आप लोग यह वाला वीव देखो क्या खतरनाक वीव है अधर आप लोगों के अल्टिमेट चीज दिखाता हूं यहां पर पूरा प्रॉपर ब्रिज बनाया हुआ हर तरफ जाने के लिए मैं आगे हो भी ब्रिच के उपर और मैं डिरेक्ट ब्रिच करके अपने बीच ब्रिच जाओगे तो जल्दी पहुचोगे ब्रिच चे तो उतर गया यहां पर फ्रेश मार्केट सुपर मार्केट काफी कुछ है तो ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होगा अगर आते हैं तो आप समान वागर पूरा अराम से ले सकते हैं अर यह आप यह देखो आप यह तो भ अगर आप जाए ता इब डारेक्त नहीं यहां पे अधिग लागवा सके हैं तो इसका चार्ज्राइस एप्लिकेशन होता है यह जो कंपनी है इसका नाम है वैगो दुबाई आटिय से यह लिंक्त है था आप आटीय दुबाय का आटीय है उससे इसको सकान करके आप यह स्कुटी जो है डेंट पर ले सकते हो यह दो को भाई अजे मेरे को ना हिल्टन होटल दिख रहा है वहां पर तो जाने तर यहां पर रेसिडेंस है और होटेल से यह काफे पूर्सी तो यह अपने इंडिया में जैसे रहते है ना वैसे ही है बट यह रेस्टरांट होगा काफी महंगा लोग तो वैसे दिखनी रहे बैठे हुए काफी साइज ही नहीं तो यहार मैं फाइनली आगे हम अप सबसे सही रहेगा आप लोगों के आने के लिए उससे पहले आएंगे ना तो बहुत रूप रहता है यहां पर मज़ा नहीं आता पूरा एक तो गर्मी है जुलाइका महिना चल रहा है साधे पांच के आसपास बहुत साही सीन रहता है तभी आप आओगे तो अच्छा रहता तो आपको ना यहां पर लोग कमी दिखेंगे गर्मी मेर से भी कोन आता है यह बार सब चुप चुप अपने घर पर बैठते हैं यहां पर यह टाटू आटिस्ट है टाटू अगरा कराने तो करा सकते है और बाई अगर दुबाई आया और आप लोग को सूपर कार नहीं दि दिखाता हूं वो तो ऐसा ऐसा शोपीस ऐसा रखा है यह आप लोग आओ और आप लोग देखो अरुटे साथ फोटो लो वही मैं आपको बोला ना अगर दुबाई आया और कार नहीं देखे तो फिर क्या दुबाई आया यह लक्शेरी रेंटल कार है इसको आप रेंट पे सब्सक्राइब और 24 घंटे के लिए भी ले सकते हो सही है उस ताहरे अपना स्टार बॉक्स है बहुत सारे रेस्ट्रेंट है इंडियन थोड़ा कमी दिख रहा है यह चोटा-चोटा यहां पर मार्केट है अच्छा कासा मतलब लोग जितने भी लोग आते हैं शाम को कुछ कुछ तो लेते हुएंगे काफी कुछ यह लोग ने रखा है बहुत ही खतरनाक सीन है यहां पर अगर आप दुबाई आते हो और जेबियर नहीं आते फिर कुछ मतलब नहीं बनता यह जगा तो एकदम मस्ट है वा भै क्या नजार आए अल्टीमेट संसेट होने को भी टाइ पर में इसको बंद कर देते हैं अगर आप विंटर वगर में आऊ तो यह जो है चालू हो जाता है और बीच पर आके तो भाई लोग मस्त सीन है और फाइनली मैं बीच पर आगया हूँ अपने जुमेरा बीच पर मेरे पीचे का आप नजारा देखो देखके मजा रहा होगा आप आप इस आरे चारों तरफ आपको सिर्फ तावर्स बिल्डिंग यही सब दिखेगा दुबे में और रहे है यही तो है इसी का तो चल रहा है और बीच पर आपको डेर सारे जो है यह शौप शोटे-शोटे शौप काफे जरेश्टरांट्स यह सब आपको दिखेगा य यह क्या सीने भाई यह तो है एविटी एविटी बीच पर क्यों चलाएंगी लोग मेरे खाल से कहीं तो कुछ तो होगा कहीं पर चलाने के लिए जार बीच तो खतरनाक है बड़ मेरे को लोग कम दिख रहे हैं यहां पर घर्मी में वैसे भी जाहतर गोरे लोग ही आते हैं हम इंडियन और यह अरब लोकल्स तो कम ही आते हैं अगर बीच पर कुछ लोग दिखेंगी भी ना यह गोरे लोग दिखेंगे वाई जैसा बोला यहां पर बीच पर सिफ गोरे लोग ही जाएंगे यह बाई साब टावल लपेट के जो है निकल लिए बीच के लिए यह जो आपको सामने दिख रहा है ना यह दोखो यह तो अलग लेवल का सीन है क्योंकि यह इन्होंने बनाए एक रेस्टरांट इसको बोलते है फ्लाइंग रेस्टरांट यहां पे ना इसके उपर आप जाके इसके उपर आप लोग जाके जो है डिनर कर सकते हो तो इसका कुछ चा आपको थोड़ा सा कॉर्णर पर जाके सब दिखाता हूं सीन यह बिल्डिंग दखा आप लोग क्या साइस इसका स्ट्रॉक्चर बाएंगा एकनम खतरनक यह पूरा मतलब ऐसा अलगी शेप है बीच में होल कर दिया है बिल्डिंग के यह अम लोग आगे अभी अपने बीच पर हाने का तो हवा चल रहा है इतक यह दो मस्त महतरमा इदर लेटी हुए है इसा पूरा जुला गुला बना के दिया इदर यह दो भाई यह तो अपने बाप को पूरा इसने मिट्टे में बिठा दिया है यह तो अलगी सीन कर दिया है इसका कर दो अगर में तो आगया अपने जुमेर बीच पर और ज्यादा नहीं अगरे कल से आदे गंटे यहां पर बैठूंगा उसके बाद फिर में निकल जाओंगा क्योंकि दूप और गर में तुछ जादा ही है तो अगर मेरे को नहाना होता तो अब तो में रुपता है बट अभी नहाना भी नहीं है तो क्या करूंगो इतने रुपते हैं वोड़ास आपको बीच वाक दिखा देता हूं सब सीन कि यहां से आप नजारे देखो भाई लोग यहां पे पूरा बीच है और इस तरब से पूरा रेसिडेंस टार्ट हुता है और जो वाँ पे जो उपर रहते होंगे ना उलों का तो मस्त भी दिखता होगा यार इंडिया में तो अभी बारिश हो रहा है वाड़ यहां पे बारिश का पूरा नामो निशन नहीं है यहां पे बारिश आती है नमंबर में यह बारिशा पेको अमस्त उस तो हाट बना रहे है उपर ए लिखे है यहां पे ना काफी जो है कम पब्लीक आया है ने जुन में तो है भाई फुल जीत कराएं तो है किय जो एक ऑफबन चेर है ना यहां एक्व फण जो भी इसको बोलते है एकवा फन बोलते है इसका चसलिग फड़ा सब्हीं भ्ड़ा से महां बताता हूं कि अnicaा चार्घर है अगर आपको अपने बच्चों अगर आपको जाना है तो पर परसन का अगर शे साल के उपर है तो 155 में और ग्रूप में आते हो और फाइव मोर 125 125 पर पर परसन है अगर पास लोगे है तो तो मेरे कल से साड़े 3,000-4,000 के असफास हो गया है तो महेंगा यह अगर आपको करने है तो आप भी कर सकते हैं अगर आपको जेट्स की का मजा ले रहे है यहां पर रेंट पर आपको जेट्स की बागर जिसना भी राइट होता है तो सब में लेगा उससा में आपको शार्ट अभी बताता हूं कुछ तहां लें है आई हो पाव लोग के अगर बीच देख के मजा आ रहा होगा कि अलो यह आपना जारा देखो और उपर मस्त बैठके आप जाएक अपना डिनेर रहा करते हैं उपर बैठके लोग अपना डिनेर रहा करते हैं और अच्छा कासा उनको व्यू मिलता इधर का वोटर एडवेंचर दुबाई इसका पूरा रेट यहां पर जेट स्की का अप अंदर में 200 दिरम है और फ्लाइबोर्ट 350 दिरम अपना 4000 होगा उसकी उपर मिनेमम स्पेंड आपको 4000 है और फिशिंग ट्रिप पे लेके जाएंगे इसका तो अलगी लेवल का चार्ज है 3000 मतल लो इस पर भी वही सीन है तो यह न अपना टिकेट काउंटर है वाटर एडवेंचर का अगर आप लोग को लेना एजस्सके बाजू में यह आपको दिखेगा ना रेस्टरॉंट प्लाइंग रेस्टरॉंट इसके अजस्ट बाजू में आपको यह काउंटर दिखेगा पर नजरा दिखा देता हूं बहुत ही सई सीन है यहां था आपको फुल मस्त भी दिखेगा नहा लेते हो ना यहां पर शावर के लिए पूरा सीन दिया हुआ है तो कोई टेंशन नहीं मिटी उटी लगया तो इधर आके नहालो और इधर तो भाए फुल बिजनस चल रहा है टा टावल का 25 दिरम 500 रुपया आपको टावल लगेगा लॉकर का 50 दिरम यहां पर अगर सर्फिंग अगरा करने तो आप लोग ले सकते हो और वो बैठने का सीन है ना जो आपको दिखा रहा था जो खाली था वो इसलिए खाली था क्यूंकि इतना महंगा मिल रहा है बाई 5000 का आपको बेड़ मिलेगा इदर बैठके वगर मजा लेना है तो अब बाई हम तो बीच पर आते नहां आते और शावर लेके पोच पाच के निकल जाते हैं उदर बेटेगा कौन अगर आप लोग को बैठना है तो खर्चा करो 5000-6000 और मजा लो फिर संसेट का तो दोस्तों मिल